हेलो दोस्तों, welcome to my channel power tech help. आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर दांत में दर्द हो तो हमें कौन सा मेडिसिन का यूज करना चाहिए, आज इसके बारे में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि इसके ट्रीटमेंट के बारे में कि जो दांत में दर्द होता है वो जल्दी क्या होता है, जल्दी उससे आराम नहीं मिलता है, यानी जल्दी ठीक नहीं होता है। तो उस कंडीशन में हमें कौन-कौन से मेडिसिन का उपयोग करना चाहिए। जो सबसे पहला मेडिसिन आप यहाँ पे देख सकते हैं, टैबलेट डेंटाफोर्स डी टी, जो कि बहुत ही मतलब फेमस ये मेडिसिन है जिसका यूज ज़्यादातर किया जाता है। अब मैं इसके इंग्रेडिएंट्स के बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं केटोरोलैक ट्रोमेथामीन डिस्पर्सिबल, जो ये क्या है इसका इंग्रेडिएंट्स है। और इसके डोज के बारे में मैं बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वन टैबलेट यानी दिन में तीन बार यूज करना चाहिए, जैसे सुबह, दोपहर, शाम। और इस टैबलेट का यूज ज़्यादातर मतलब क्या हो, अगर दांत में हाई लेवल में ये क्या होता है, दर्द होता है, तो उस कंडीशन में इस टैबलेट का यूज किया जाता है। अब इसके बाद मैं नेक्स्ट मेडिसिन का बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे टैबलेट डायनापार, यानी क्या है, ये बहुत ही फेमस ब्रांड नेम है डायनापार। इसके इंग्रेडिएंट्स के बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या है, डाइक्लोफेनाक एंड पैरासीटामोल, यानी दो इसके क्या है इंग्रेडिएंट्स है, जिससे क्या होता है यह मिलकर बना होता है और इसका यूज मतलब पेन को रिलीफ करने के लिए किया जाता है। इसके डोज के बारे में मैं बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वन टैबलेट सुबह शाम, यानी एक टैबलेट दिन में दो बार, यानी एक सुबह और शाम में यूज करना चाहिए। जो कि ये भी क्या हो, बहुत ही मतलब फेमस ये टैबलेट है और ज़्यादातर लोगों इसका यूज करते हैं। अब इसके बाद मैं नेक्स्ट बात करूँ तो नेक्स्ट मेडिसिन आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये क्या है, अगर दर्द कम ना हो, यानी कि अगर टैबलेट डायनापार आपने लिया और उससे भी क्या हो रहा है, दर्द कम नहीं हो रहा है, यानी दांत का दर्द कम नहीं हो रहा है, तो उस कंडीशन में आपको इंजेक्शन का लगवाना चाहिए। जैसे इंजेक्शन मैं बता दूँ कि इंजेक्शन डोलोकाइंड यानी जो कि वन एम एल में आता है, इसका यूज करना चाहिए। ये इसके इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं diclofenac seventy five M G present होते हैं इसके अंदर, जो कि ये मतलब क्या होता है, इस, इस इंजेक्शन का यूज करने से बहुत ही जल्दी यानी कम समय में यानी पेन से रिलीफ मिलता है, यानी बहुत जल्दी दर्द से आराम मिलता है। और ये जो इंजेक्शन होता है ये मसल्स यानी मांसपेशियों में इस इंजेक्शन का यूज किया जाता है। और ये मतलब अगर ज़्यादातर आपका दर्द मतलब बहुत कम समय में ठीक नहीं हो रहा है तो उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए, यानी डोलोकाइंड इंजेक्शन का यूज करना चाहिए। अब तो दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे कि अगर आपके दांतों में दर्द हो तो उस कंडीशन में आपको कौन-कौन सा मेडिसिन का यूज करना चाहिए। If you understand this video please like, subscribe and share my channel. Thanks for watching my video.